हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सैमसंग के फ़ोन में Glance Wallpaper Kaise Hataye, सैमसंग के फ़ोन में Glance Wallpaper रिमूव कैसे करें। तो यहाँ पे क्या होता है कि जब भी हम अपना फ़ोन का जो लॉक बटन है दबाते हैं तो लॉक यहाँ पे जो यहाँ पे वॉलपेपर है चेंज हो जाता है और मैं इसे बंद करना चाहता हूँ। तो इसके लिए आपको लॉन्ग प्रेस करना है। होम स्क्रीन पे आपको मिलेगा यहाँ पे वॉलपेपर, इस पे टच करना है, आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। अगर बाय चांस आपको ये पेज यहाँ से ना मिले तो आपको ये पेज सेटिंग से भी मिल सकता है। तो सेटिंग में जाइए, अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करिए, आपको यहाँ मिल जाएगा वॉलपेपर, इस पर टच करो वही पेज मिल जाएगा। आपको मिलेगा यहाँ पे माई वॉलपेपर, गैलरी और वॉलपेपर सर्विस। वॉलपेपर सर्विस पे आइए तो यहाँ पे आपको जो Glance Wallpaper है यहाँ मिल जाएगा। तो आप चेक कर लीजिए, बंद कर दीजिए। यहाँ पे नन कर रखा है मैंने और इसके बाद यहाँ पे मैं इसे बंद कर देता हूँ। यहाँ पे गैलरी पे आता हूँ मैं। अगर आपका वॉलपेपर चेंज हो रहा है बार बार तो माई वॉलपेपर पे आइए। ध्यान रखिएगा यहाँ पे आपका ये बंद होना चाहिए, नन ऑप्शन पे होना चाहिए। माई वॉलपेपर पे आइएगा और यहाँ पे आपको कोई एक वॉलपेपर सिलेक्ट कर लेना है और लॉक एंड होम स्क्रीन कर देना है और set lock and home screen कर देना है। इसके बाद आपका वॉलपेपर चेंज नहीं होएगा बार बार। मैं आपको चेक करा देता हूँ, देख सकते हो चेंज नहीं हो रहा। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।